हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे इस यूट्यूब चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आपने अभी तक हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, बिल्कुल ज्वाइन हो जाइए। वहां आपको लाइव मार्केट में कुछ अपडेट देखने को मिल जाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर हम बात कर रहे हैं। आज का कारोबार सबसे पहले देखते हैं मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर का। तो आज का कारोबार हमें सात हज़ार पाँच सौ पचासी रुपये का भाव देखने को मिल रहा है। आज गिरावट हमें देखने को मिला उनहत्तर रुपये सत्तर पैसे का। परसेंटेज में देखेंगे तो जीरो दशमलव वन जीरो दशमलव नाइन वन परसेंट का गिरावट आज मारुति सुजुकी में हमें देखने को मिला है। यह स्टॉक आज ओपन हुआ था सात हज़ार छः सौ अस्सी रुपये के भाव में। हाई बनाया इसने सात हज़ार सात सौ सोलह रुपये का। लो इसका आज का हमें देखने को मिल रहा है सात हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये पचहत्तर रुपये का। दोस्तों इसका करंट प्राइस पी रेशियो हम देखेंगे अभी वो है इक्यावन दशमलव दो सात का। मार्केट कैपिटलाइजेशन इसका two point two nine trillion का है। इसका बावन वीक का हाई हमें देखने को मिला है आठ हज़ार तीन सौ उनतीस रुपये का और वहीं बावन वीक का लो हमें देखने को मिला है चार हज़ार एक रुपये का। दोस्तों ये हो गया मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर आज का कारोबार। अब हम चलते हैं चार्ट के ऊपर, वहां देखेंगे इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कौन सा भाव में हमें देखने को मिल रहा है और अगले दिन हम क्या प्लान करने वाले हैं, इन सभी बातों पर चर्चा होगा चार्ट के ऊपर। चलते हैं चार्ट के ऊपर। दोस्तों मैंने कल साफ बोल दिया था कि सात हज़ार पाँच सौ अस्सी के नीचे हम सेल करके जाएंगे, हमारा टारगेट रहेगा सात हज़ार चार सौ चालीस रुपये के करीब का। हमारा टारगेट इस स्टॉक ने अचीव नहीं किया है। नीचे के लिए डबल बॉटम का जो सिनेरियो हमें दिख रहा था, पिछले दिन का जो लो था उस लो तक गया और वहां से हमने अपना प्रॉफिट बुकिंग कर लिया। मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर में शानदार प्रॉफिट देखने को मिला आज मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड में। अच्छा हम पैटर्न के साथ ब्रेकआउट ब्रेकडाउन हुआ, हम जैसा सोच रहे थे वैसा ही हुआ। हमने जो प्लान किया था कि इसके नीचे हम सेल करेंगे, इस यहाँ तक हम टारगेट रखेंगे, उसी तरीके से हमने प्लान के साथ इस स्टॉक्स में आज के ट्रेड ट्रेडिंग सेशन में हमने स्मार्टली मूव किया हुआ है मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर। अब हम चलते हैं कल के लिए क्या भाव इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के रूप में काम कर सकता है और हम किस साइड अपना व्यू रखें, बाई या सेल। तो चलते हैं कल क्या करेंगे उसके ऊपर।
दोस्तों मैंने कल के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का लाइन बना लिया है। ऊपर के लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में हमें देखने को मिल रहा है, पहला जो भाव है रेजिस्टेंस एरिया का वह सात हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये का, और वहीं दूसरा जो एरिया है रेजिस्टेंस दूसरा वह है आठ हज़ार रुपये का। ये प्राइस हमारे लिए रेजिस्टेंस के रूप में काम करने वाले हैं ऊपर के लिए। ऊपर जब इस स्टॉक्स में बढ़त हमें देखने को मिलता है तब की बात है, ये रेजिस्टेंस पहला और ये रेजिस्टेंस दूसरा हो जाएगा। आठ हज़ार का भाव रेजिस्टेंस दूसरा, सात हज़ार सात सौ पंद्रह का भाव रेजिस्टेंस पहला है, करेक्ट है। अब हम देखते हैं नीचे के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया कौन सा दिख रहा है। जो पहला जो लाइन है ये सात हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का ये भाव है, ये पहला सपोर्ट एरिया के रूप में हमें देखने को मिल रहा है। सपोर्ट लेवल है सात हज़ार चार सौ अस्सी के नीचे यह स्टॉक निकलता है तो हमको टारगेट देखने को मिल जाएगा, बड़ा टारगेट देखने को मिलेगा जो होगा सात हज़ार तीन सौ पचास के सात हज़ार दो सौ पचास के करीब का। तो कल के लिए जो पहला सपोर्ट एरिया है वह हमको देखने को मिल रहा है सात हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का, ये पहला सपोर्ट एरिया हो गया। यह अगर ब्रेक होता है तो दूसरा सपोर्ट एरिया हमें सात हज़ार दो सौ पचास रुपये का ये भाव देखने को मिल रहा है, करेक्ट है। अब हम देखते हैं कल क्या प्लान करने वाले हैं। तो दोस्तों कल भी मैं सेल साइड अपना व्यू रखने वाला हूं, ध्यान से आप इस बात को जानिएगा सुनिएगा। कल सेल साइड हम अपना व्यू बना के चलेंगे। प्राइस एक्शन देखने के बाद यह ब्रेकडाउन जैसे ही होता है हम इंटर कर जाएंगे सात हज़ार चार सौ अस्सी के नीचे। जैसे ही ब्रेक होगा हम इंटर करेंगे, इंटर पॉइंट होगा हमारा ये सात हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का। तो हम सेल साइड रहने वाले हैं। जो सेल का प्राइस होगा वह होगा सात हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का, सात हज़ार चार सौ अस्सी रुपये। इसके नीचे हम इंटर कर जाएंगे सेल साइड के लिए। हमारा जो टारगेट होगा वह सौ पॉइंट नीचे का ले लेंगे। जो टारगेट होगा वह सात हज़ार तीन सौ अस्सी का ले लेंगे। अगर यह ब्रेक हो जाता है इसके नीचे भी हम टारगेट बढ़ाना चाहें तो सात हज़ार दो सौ पचास रुपये का टारगेट ले सकते हैं। ये हमारा कल के लिए इंट्राडे के टारगेट होंगे। अंतिम टारगेट जो होगा सात हज़ार दो सौ पचास रुपये होगा। इस दौरान हम जब स्टॉप लॉस लगाएंगे वह होगा एसएल का जो प्राइस होगा ऊपर के लिए वह होगा सात हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये का। हम सौ रुपये का ऊपर के लिए स्टॉप लॉस रख रहे हैं, सौ रुपये का नीचे के लिए हम टारगेट के लिए इंटर करेंगे इस प्राइस में सात हज़ार चार सौ अस्सी के नीचे। तो दोस्तों हम सेल साइड अपना व्यू बना रहे हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर। ये हो गया कल का सेटअप हमारा मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर।
तो चार्ट के ऊपर मैंने आपको बताया कौन से भाव में हम इंटर करने वाले हैं। अब चलते हैं इन्वेस्टिंग डॉट कॉम के वेबसाइट में, वहाँ देखेंगे कि कौन-कौन से इंडिकेटर हमारे साथ हैं, कौन-कौन से इंडिकेटर के जो संकेत हैं वे हमारे साथ हैं, सेल के सिग्नल दे रहे हैं और हम अपना जो व्यू बना रहे हैं वह कितना मजबूत बनते, बनने जा रहा है। इन सभी बातों को जानेंगे इन्वेस्टिंग डॉट कॉम की वेबसाइट में। चलते हैं वहाँ इन्वेस्टिंग डॉट कॉम के वेबसाइट में। दोस्तों मैं इन्वेस्टिंग डॉट कॉम के वेबसाइट में आ गया हूँ। यहाँ हम बात कर रहे हैं मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर। करंट प्राइस हमें देखने को मिला है सात हज़ार पाँच सौ पचासी रुपये का। टेक्निकल मैंने लगा लिया है। यहाँ हम वन डे के टाइम फ्रेम में सबसे पहले देखते हैं। पहला जो महत्वपूर्ण इंडिकेटर है वह है मूविंग एवरेज का। इसके द्वारा जो सिग्नल जो संकेत हैं वह है सेल के। उसके नीचे दूसरा महत्वपूर्ण इंडिकेटर हमारे सामने है मोमेंटम ऑक्सीलेटर, स्ट्रॉन्ग सेल का सिग्नल देखने को मिल रहा है। उसके नीचे ट्रेंड ऑक्सीलेटर है, स्ट्रॉन्ग सेल का सिग्नल है। वोलेटिलिटी से भी स्ट्रॉन्ग सेल का सिग्नल हमें देखने को मिला है। तो महत्वपूर्ण जो चार इंडिकेटर हैं उनके सिग्नल्स हमें सेल के, स्ट्रॉन्ग सेल के देखने को मिल रहे हैं डे के टाइम फ्रेम में। एक एक करके हम चेक कर लेते हैं। पहला मूविंग एवरेज को देखेंगे देखेंगे। सबसे पहला M A five simple moving average ये है, बगल में दिया है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। दोस्तों simple moving average M A five जो है वो बाई का सिग्नल दे रहा है, वहीं एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का जो सिग्नल है वह सेल का है। एम ए टेन में देखेंगे सिंपल मूविंग एवरेज टेन में सेल सिग्नल है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज टेन में सेल का सिग्नल हमें देखने को मिल रहा है। उसके नीचे एम ए ट्वेंटी जो है उसमें भी हमें सेल का सिग्नल देखने को मिल रहा है। उसके बगल में एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज ट्वेंटी का सेल सिग्नल देखने को मिल रहा है। एम ए फिफ्टी जो है यहाँ हमें सिंपल एम ए में एस एम ए में सेल सिग्नल है और वही ई एम ए में सेल का सिग्नल देखने को मिल रहा है। नीचे दिया है वन हंड्रेड का S M A buy signal है, E M A buy signal का संकेत हमें देखने को मिल रहा है। एम ए टू हंड्रेड में एस एम ए में हमें बाई सिग्नल है और ई एम ए हमें बाई का सिग्नल देखने को मिल रहा है। नीचे हम आ जाते हैं मोमेंटम वाले जो इंडिकेटर हैं वहाँ हम देखते हैं। पहले जो मोमेंटम वाला इंडिकेटर है उसमें देख रहे हैं R S I fourteen neutral signal हमें देखने को मिल रहा है। उसके नीचे है स्टोकास्टिक नाइन एंड सिक्स। दोस्तों यहाँ सेल का सिग्नल देखने को मिला। उसके नीचे stochastic R S I fourteen हमें सेल का सिग्नल देखने को मिल रहा है। उसके नीचे है विलियम्स आर, हमें सेल सिग्नल देखने को मिल रहा है। उसके नीचे है सी सी आई फोर्टीन, यहाँ भी हमें सेल का सिग्नल देखने को मिल रहा है। उसके नीचे आर ओ सी, इससे भी हमें सेल सिग्नल देखने को मिले। अल्टीमेट ऑक्सीलेटर, यहाँ हम आ जाते हैं, यहाँ भी हमें सेल का सिग्नल देखने को मिल रहा है। उसके नीचे हम देखते हैं ट्रेंड ऑक्स वाले जो इंडिकेटर हैं उनमें से M A C D twelve and twenty six का जो सिग्नल है वह हमें सेल का सिग्नल देखने को मिल रहा है। उसके नीचे है डी एक्स फोर्टीन, यहाँ से भी हमें सेल सिग्नल देखने को मिल रहा है। उसके नीचे है bull and bear power thirteen, sell का सिग्नल हमें देखने को मिल रहा है। नीचे हम चेक करते हैं वोलेटिलिटी में, यहाँ ए टी आर फोर्टीन हमें हाई वोलेटिलिटी देखने को मिल रहा है। उसके नीचे हाई एंड लो फोर्टीन जो है वह सेल का सिग्नल देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से सभी जो मूविंग एवरेज, सभी जो इंडिकेटर हैं महत्वपूर्ण, इन सबसे हमें स्ट्रॉन्ग सेल एंड सेल के सिग्नल देखने को मिल रहे हैं डे के टाइम फ्रेम में। तो हमने हमारा जो व्यू बनाया है वह भी डाउन साइड का ही बना के रखा है। मैंने आपको प्राइस बता दिए हैं किस भाव के नीचे हम अपना व्यू बनाएंगे सेल साइड के लिए। छोट छोटे टाइम फ्रेम में भी हम चेक कर लेते हैं। एक घंटे के टाइम फ्रेम में हम आ जाते हैं। एक घंटे के टाइम फ्रेम में ऊपर के मूविंग एवरेज सेल सिग्नल दे रहे हैं, मोंटो ऑक्सीलेटर सेल सिग्नल है, ट्रेंड वाले जो इंडिकेटर वहाँ से ही बाई सिग्नल आ रहा है, वोलेटिलिटी से हमें न्यूट्रल देखने को मिल रहा है। ये एक घंटे के टाइम फ्रेम का है। तीस मिनट के टाइम फ्रेम में हम चेक करते हैं। तीस मिनट के टाइम फ्रेम में दोस्तों मूविंग एवरेज सेल सिग्नल दिया है, मोंटो ऑक्सीलेटर न्यूट्रल है, ट्रेंड ऑक्सीलेटर बाई का सिग्नल दिया, वोलेटिलिटी हमें न्यूट्रल दिखने को मिल रहा है। कैंडलस्टिक पैटर्न दोस्तों स्ट्रॉन्ग सेल दे रहा है। तीस मिनट के टाइम फ्रेम में देखते हैं कैंडलस्टिक पैटर्न में कौन सा कैंडल हमें देखने को मिल रहा है। कैंडलस्टिक पैटर्न में दोस्तों इनगल्फिंग बेयरिश पैटर्न हमें देखने को मिला है और इस पैटर्न के अनुसार हमें स्ट्रॉन्ग सेल का सिग्नल देखने को मिल रहा है तीस मिनट के टाइम फ्रेम में। कैंडल पैटर्न के अनुसार है यह। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में हम चेक करते हैं। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में दोस्तों moving average only one sell signal है, बाकी न्यूट्रल है और बाई के सिग्नल है। तो हमारा जो अधिकतर सिग्नल्स हैं वे सेल के ही देखने को मिल रहे हैं, बाई साइड के तो व्यू नहीं बना पा रहे हैं हम। तो इस सभी पैरामीटरों को देखते हुए हम कल के लिए मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड के ऊपर सेल का अपना व्यू बनाएंगे। सेल साइड हम रहने वाले हैं, मैंने आपको प्राइस बता दिए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। साथ ही अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहां से आप जाके टेलीग्राम हमारा ज्वाइन कर लीजिए। वहां आपको लाइव मार्केट में अपडेट देखने को मिल जाएंगे, जो कि 80 टू 85% एक्यूरेसी के साथ हमारा कुछ कॉल्स आते हैं, उसको भी आप देख पाएंगे हमारा टेलीग्राम चैनल से।